जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर हिंदी साहित्य के बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुँचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो आज का अपने यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन क्या है तो भाई देख लेते हैं कि हिंदी शब्द सागर का प्रकाशन किस संस्था ने किया था। तो वह संस्था बताना है कौन सी वह संस्था है। यहाँ पर चार विकल्प दिए गए हैं, आपके आंसर बनता है तो आप कमेंट में जरूर बताएं। तो हिंदी शब्द सागर जो है इसका प्रकाशन किस संस्था ने किया था, तो आपका यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नंबर बी नागरी प्रचारणी सभा आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर बी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर बत्तीस आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है कि नागरी प्रचारणी सभा के संस्थापकों में कौन नहीं थे। देखिए नहीं थे पूछा है आपसे, तो कौन नहीं थे यहाँ पर आपके लिए बताना है। बाबू श्याम सुंदर दास या राम नारायण मिश्र या रामचंद्र शुक्ल, रामचंद्र वर्मा या ठाकुर शिव कुमार सिंह। तो आपके यहाँ पर सही आंसर नहीं थे पूछा है तो नहीं में आपके रामचंद्र वर्मा आपका सही आंसर होगा। रामचंद्र वर्मा विकल्प नंबर सी आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपके यहाँ पर तैंतीस पूछा गया है कि पोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किस वर्ष हुई थी। तो जो पोर्ट विलियम कॉलेज है इसकी स्थापना किस वर्ष हुई थी, क्वेश्चन नंबर तैंतीस का आंसर बताना है आपके लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है। और इसका जो सही आंसर है वह आपका यहाँ पर क्या है राइट आंसर अठारह सौ ईस्वी में, विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर है। ये जो क्वेश्चन है आपके किसी न किसी एग्जाम में जरूर पूछेगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो पोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किस वर्ष हुई थी, अठारह सौ ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर जो चौंतीस पूछा गया है, क्या पूछा गया कि पोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना कब हुई थी, तो अठारह सौ ईस्वी आपका यहाँ पर ये क्वेश्चन डबल हो गया है। यहाँ पर भी आपका ये क्वेश्चन डबल हो गया। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए ये रहा आपका अगला क्वेश्चन कि कलकत्ता में स्थापित पोर्ट विलियम कॉलेज के संस्थापक थे। तो इसके संस्थापक आपसे पूछा है कौन थे इसके संस्थापक पोर्ट विलियम कॉलेज के, जॉन गिलक्राइस्ट थे या राजा शिवप्रसाद सितारे हिंद या सदल मिश्र या रविंद्रनाथ टैगोर। तो क्वेश्चन नंबर छत्तीस का आंसर आपके लिए बताना है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है और इसका जो सही आंसर है क्या है राइट आंसर, विकल्प नंबर एक जॉन गिलक्राइस्ट, यानी कि विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर सैंतीस क्या पूछा गया है कि सदल मिश्र की भाषा की विशेषता है। तो सदल मिश्र की भाषा की विशेषता है पूर्वीपन या सहज और प्रभावमयी भाषा या उर्दू की प्रमुखता या किस्सा गोई। तो क्वेश्चन नंबर सैंतीस का राइट आंसर यहाँ पर बताइए क्या होगा क्वेश्चन नंबर सैंतीस का राइट आंसर।
तो इनकी भाषा की जो विशेषता थी वह पूर्वीपन था। तो विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर राइट आंसर है पूर्वीपन। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर अड़तीस जो पूछा गया है वह क्या पूछा गया है, तो यहाँ पर देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर अड़तीस। देखिए लल्लू जी लाल का सर्वाधिक प्रसिद्ध ग्रंथ यहाँ पर बताना है। इनका सबसे जो है सर्वाधिक प्रसिद्ध ग्रंथ है शकुंतला नाटक है, प्रेम सागर, सिंहासन बत्तीसी या बेताल पच्चीसी। तो क्वेश्चन नंबर अड़तीस का आपके लिए आंसर बताना है। लल्लू लाल का सर्वाधिक प्रसिद्ध ग्रंथ जो है वह कौन सा है, तो आपका प्रेम सागर आपका यहाँ पर राइट आंसर है। प्रेम सागर आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही, विकल्प नंबर आपका यहाँ पर बी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर उनतालीस पूछा है, प्रेम सागर किसकी रचना है, तो देखिए वही क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है, प्रेम सागर किसकी रचना है, तो सभी के लिए पता है प्रेम सागर लल्लू जी लाल की जो है रचना है। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्वेश्चन नंबर चालीस जो पूछा गया है कि रानी केतकी की कहानी के लेखक कौन है, तो इसके लेखक आपके लिए बताना है। ये क्वेश्चन महत्वपूर्ण है आपका और इसका जो सही आंसर होगा वह क्या होगा। देखिए क्वेश्चन आपका बहुत ही महत्वपूर्ण है, रानी केतकी कहानी के लेखक TGT PGT और प्रवक्ता परीक्षा में ये क्वेश्चन पूछा गया, आपका महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और आपका सही आंसर है इंसा अल्लाह खां। इंसा अल्लाह खां आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सी राइट आंसर। रानी केतकी की कहानी के लेखक पूछा है तो इंसा अल्लाह खां आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा है, एक क्वेश्चन डबल हो गया है, इंसा अल्लाह खां आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर बयालीस पूछा गया है आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन पोर्ट विलियम कॉलेज कलकत्ता में हिंदी के अध्यापक थे। हिंदी के अध्यापक थे, हिंदी के कौन थे ये आपके लिए बताना है, यहाँ पर बताइए। चार विकल्प हैं, इंसा अल्लाह खां, राजा लक्ष्मण सिंह, सदल मिश्र या सदा सुखलाल। तो क्वेश्चन नंबर बयालीस का आपका जो सही आंसर है वह है आपका बयालीस का यहाँ पर विकल्प नंबर बी यानी कि सदल मिश्र आपका यहाँ पर राइट आंसर है। सदल मिश्र जिन्होंने बताया है उनका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही, सदल मिश्र आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है कि इनमें से कौन कलकत्ता के पोर्ट विलियम कॉलेज के संबंधक थे, तो संबंध थे, तो बताइए यहाँ पर क्या होगा राइट आंसर। तो क्वेश्चन नंबर तैंतालीस है अपने यहाँ पर, और तैंतालीस का आपका जो सही आंसर है विकल्प नंबर एक लल्लू लाल आपका राइट आंसर है। विकल्प नंबर एक जिन्होंने बताया है उनका यहाँ पर सही आंसर है लल्लू लाल राइट आंसर है। नासिकेतोपाख्यान के लेखक कौन है? सदल मिश्र, लल्लू लाल, इंसा अल्लाह खान या इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर चवालीस आपसे पूछा है नासिकेतोपाख्यान के लेखक कौन है, तो चवालीस का आपका जो सही आंसर है वह आपका यहाँ पर राइट आंसर है लल्लू सदल मिश्र। विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर है सदल मिश्र जिन्होंने बताया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 45 क्या पूछा गया है, तो क्वेश्चन नंबर 45 आपका यहाँ पर दिया गया है, क्या दिया गया है तो देख लेते हैं क्या है। नासिकेतोपाख्यान के लेखक कौन है, तो ये क्वेश्चन आपका डबल हो गया है यहाँ पर, तो इसका सदल मिश्र आपका राइट आंसर होगा। तो यहाँ पर पूछा है इनमें से सदल मिश्र की रचना कौन सी है? तो वही क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है, घुमा कर ये जो क्वेश्चन पूछा गया है, रानी केतकी की कहानी, सुख सागर या प्रेम सागर या नासिकेतोपाख्यान। तो आपको यहाँ पर सही आंसर है नासिकेतोपाख्यान, यानी कि विकल्प नंबर डी राइट आंसर है। ये सदल मिश्र की रचना है, तो विकल्प नंबर आपका यहाँ पर B right sorry D right answer है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर सैंतालीस पूछा गया है, उदय भान चरित के लेखक कौन है? तो आपका यहाँ पर बताइए क्वेश्चन नंबर सैंतालीस का राइट आंसर क्या होगा। उदय भान चरित के लेखक पूछा है आपसे, लल्लू लाल, सदा सुखलाल या सदल मिश्र या इंसा अल्लाह खां। तो क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं और आपके यहाँ पर जो राइट आंसर है वह डी राइट आंसर होगा, इंसा अल्लाह खां, यानी कि विकल्प नंबर डी आपके यहाँ पर सही आंसर है, इंसा अल्लाह खां आपका सही आंसर है। सुख सागर की रचना किसने की है? सुख सागर की रचना बताना है आपके लिए, इसकी रचना किसने की है? चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं। सुख सागर की रचना किसने की है? सदल मिश्र, इंसा अल्लाह खां या लल्लू लाल या सदा सुखलाल। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है अड़तालीस का डी, यानी कि सदा सुखलाल आपका यहाँ पर डी राइट आंसर है, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर उनचास पूछा है कि सुख सागर का विषय है, सुख सागर का विषय क्या है? शिव पुराण के प्रेरक प्रसंग या गीत के प्रेरक प्रसंग, विष्णु पुराण के उपदेशात्मक प्रसंग या इनमें से कोई नहीं। तो उनचास का आपके लिए यहाँ पर आंसर बताना है, उनचास का सही आंसर आपका यहाँ पर क्या होगा राइट आंसर। तो उनचास का सी विष्णु पुराण के उपदेशात्मक प्रसंग, यानी कि विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर राइट आंसर है, विकल्प नंबर सी आपका राइट आंसर है, बिल्कुल सही। तो अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पर अपना जो अगला क्वेश्चन पूछा गया है क्वेश्चन नंबर पचास आपसे क्या पूछा गया है, देखिए भाषा योग वासिष्ठ के लेखक पूछा है, तो इसके लेखक यहाँ पर बताइए कौन है इसके लेखक। चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं, राम प्रसाद बिस्मिल या राम प्रसाद निरंजनी, रमाशंकर वाजपेयी, इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर पचास है, महत्वपूर्ण है और इसका सही आंसर है राम प्रसाद निरंजनी, यानी कि विकल्प नंबर सी आपके यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका इक्यावन पूछा गया है, योग वासिष्ठ के लेखक कौन है? तो योग वासिष्ठ के लेखक आपसे पूछा है, तो ये क्वेश्चन डबल हो गया, अब भी पूछा था, राम प्रसाद निरंजनी आपके यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर बी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर बावन पूछा है, खड़े बोली की पहली रचना कौन सी है? ये क्वेश्चन आपका महत्वपूर्ण है, TGT परीक्षा में ये क्वेश्चन आपका पूछा गया दो हज़ार ग्यारह में, तो ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बताइए। खड़ी बोली की पहली रचना प्रेम सागर है, नासिकेतोपाख्यान है, डोला मारूरा दूहा या आसे आसिये। तो क्वेश्चन नंबर बावन का आपका जो सही आंसर है वह आपका यहाँ पर क्या है राइट आंसर? नासिकेतोपाख्यान, यानी कि विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर जो अगला पूछा गया है, क्या पूछा गया है तो देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर तिरपन आपका यहाँ पर दिया गया है। क्वेश्चन नंबर तिरपन क्या है तो देखिए, खड़ी बोली में जो खड़ी शब्द है उसका सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? ये क्वेश्चन भी आपका महत्वपूर्ण है। सदल मिश्र, लल्लू लाल, भोलानाथ तिवारी, हरदेव बाहरी। तो देखिए खड़ी बोली में आपका देखिए यहाँ पर ये जो खड़ी शब्द है, खड़ी शब्द है, इसका सर्वप्रथम जो प्रयोग किया था वह किसने किया था सर्वप्रथम प्रयोग? तो आपके यहाँ पर सही आंसर है सदल मिश्र, यानी कि विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर राइट आंसर है। बिल्कुल सही, विकल्प नंबर एक राइट आंसर होगा। खड़ी बोली का पहला प्रयोग किसके द्वारा किया गया है ये आपके लिए बताना है। तो देखिए खड़ी बोली का पहला प्रयोग किसके द्वारा किया गया है? क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर चौवन, और चौवन का जो सही आंसर है वह आपके यहाँ पर क्या होगा राइट आंसर? तो बिल्कुल सही आपका जॉन गिलक्राइस्ट आपका यहाँ पर सही आंसर है। जॉन गिलक्राइस्ट आपका राइट आंसर है। देखिए यहाँ पर आपका खड़ी बोली का पहला प्रयोग पूछा गया है और यहाँ पर आपसे पूछा गया था खड़ी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया था तो सदल मिश्र जी ने। क्वेश्चन नंबर आपका पचपन क्या पूछा गया है? तो पचपनवा क्वेश्चन आपका यहाँ पर पूछा गया है, आधुनिक हिंदी साहित्य के इतिहास में राजा द्वय के नाम से विख्यात दो रचनाकार हैं। तो राजा द्वय के नाम से विख्यात दो रचनाकार जो हैं वह कौन है यहाँ पर आप बता दीजिए। क्वेश्चन नंबर है आपका पचपन और इसका सही आंसर है आपका यहाँ पर कौन है? राजा द्वय के नाम से प्रसिद्ध राजा लक्ष्मण सिंह और राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद। तो विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर राइट आंसर है। बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर आपके यहाँ पर छप्पन पूछा गया है, हिंदी के प्रथम गद्यकार हैं तो हिंदी के प्रथम गद्यकार बालकृष्ण भट्ट हैं या लल्लू लाल या भारतेंदु हरिश्चंद्र या शिव प्रसाद सितारे हिंद। तो क्वेश्चन नंबर है छप्पन और छप्पन का जो सही आंसर है वह आपके लिए यहाँ पर बताना है। तो छप्पन का राइट आंसर क्या होगा? बिल्कुल सही, छप्पन का आपका यहाँ पर राइट आंसर है लल्लू लाल, यानी कि विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर है। लल्लू लाल जिन्होंने बताया है उनका यहाँ पर राइट आंसर है। हिंदी के प्रथम गद्यकार हैं लल्लू लाल। दिए गए विकल्पों में से हिंदी के प्रथम गद्यकार लल्लू लाल हैं। क्वेश्चन नंबर संतावन आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है? तो यहाँ पर अब यहाँ पर पढ़ते हैं हिंदी साहित्य की प्रमुख प्रवृत्तियाँ। तो यहाँ से फर्स्ट क्वेश्चन है, किस विद्वान ने हिंदी साहित्य के प्रारंभिक काल को वीरगाथा काल नाम दिया है? तो हिंदी साहित्य के जो प्रारंभिक काल है इसको वीरगाथा काल जो नाम दिया है वह किसने दिया है? जॉर्ज ग्रियर्सन ने, राहुल सांकृत्यायन ने, आचार्य रामचंद्र शुक्ल या डॉक्टर रामकुमार वर्मा। तो आपका सही आंसर होगा यहाँ पर विकल्प नंबर बी यानी कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल आपका यहाँ पर सही आंसर है। विकल्प नंबर बी आपका राइट आंसर है, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर आपके यहाँ पर जो दो पूछा गया है वह क्या पूछा गया है? क्वेश्चन नंबर दो। तो देखिए आदिकाल के नामकरण से संबंधित युग में कौन सा युग्म अशुद्ध है? अशुद्ध युग्म का चयन करना है आपके लिए यहाँ पर। अशुद्ध युग्म कौन सा है? तो आपका यहाँ पर जो सही आंसर है वह विकल्प नंबर एक बीज वपन काल मिश्र बंधु, ये जो है आपका कैसा है, अशुद्ध है, तो आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा बिल्कुल सही। हिंदी साहित्य के प्रथम काल को वीर काल किसने कहा है, ये आपके लिए बताना है। मिश्र बंधु या विश्वनाथ प्रसाद मिश्र, राहुल सांकृत्यायन या डॉक्टर रामकुमार वर्मा। क्वेश्चन नंबर तीन पूछा गया है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि हिंदी साहित्य के प्रथम काल को वीर काल किसने कहा है, तो आपके यहाँ पर सही आंसर है यहाँ पर विकल्प नंबर सी यानी कि शिव प्रसाद सितारे, सॉरी विश्व, विश्वनाथ प्रसाद मिश्र आपके यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर सी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर चार आपसे पूछा गया है, हिंदी के प्रारंभिक काल को वीरगाथा काल का जो नाम है वह किसने दिया है, तो बताइए। हिंदी के जो प्रारंभिक काल है हिंदी का, इसको वीर गाथा काल जो नाम दिया है वह किसने दिया है, तो आपके यहाँ पर सही आंसर है आचार्य रामचंद्र शुक्ल, विकल्प नंबर एक आपके यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही, विकल्प नंबर एक आपका राइट आंसर होगा। बहुत बढ़िया, विकल्प नंबर एक आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर पाँच पूछा गया है, क्या पूछा गया है क्वेश्चन नंबर पाँच, तो यहाँ पर देख लेते हैं, ये है आपका क्वेश्चन नंबर पाँच। आदिकाल को वीरगाथा काल किसने कहा है, तो हजारी प्रसाद द्विवेदी, रामचंद्र शुक्ल, डॉक्टर नगेंद्र या राहुल सांकृत्यायन। क्वेश्चन नंबर पाँच है और पाँच का जो सही आंसर है आपका, आदिकाल को वीरगाथा काल किसने ने कहा है, तो यह कहा है रामचंद्र शुक्ल जी ने। किसने? रामचंद्र शुक्ल, विकल्प नंबर सी आपके यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर छः आपसे पूछा गया है, यहाँ पर क्या पूछा गया है, हिंदी साहित्य के आदिकाल के लिए सिद्ध सामंत युग नाम इनके द्वारा दिया गया है। सिद्ध सामंत युग जो नाम है किनके द्वारा दिया गया है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, डॉक्टर शिव प्रसाद सिता, शिव प्रसाद सिंह या रामाशंकर शुक्ल रसाल या राहुल सांकृत्यायन। तो हिंदी साहित्य के आदिकाल को सिद्ध सामंत युग जो है जो नाम दिया गया है यह किनके द्वारा दिया गया है, तो राहुल सांकृत्यायन, विकल्प नंबर डी आपके यहाँ पर सही आंसर। आदिकाल को सिद्ध सामंत युग कहा है, तो ये क्वेश्चन फिर से डबल हो गया है, राहुल सांकृत्यायन आपके यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आठ आपसे पूछा गया है यहाँ पर, ये 2017 में प्रवक्ता परीक्षा में पूछा गया है, हिंदी साहित्य के आदिकाल को सिद्ध सामंत युग जो है नाम किसने दिया, फिर से यहाँ पर ये क्वेश्चन आपका डबल हो गया है, राहुल सांकृत्यायन आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन क्या है, क्या है अगला क्वेश्चन, तो यहाँ पर आपके जो है क्वेश्चन डबल हो चुके हैं, तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर आपका दस यहाँ पर क्या पूछा गया है तो वह देख लेते हैं। आदिकाल को बीज वपन काल किसने कहा है, ये आपके लिए बताना है। आदिकाल को बीज वपन काल किसने कहा है, क्वेश्चन नंबर दस का राइट आंसर बताना है। चार विकल्प दिए गए हैं, आचार्य विश्वनाथ प्रसाद मिश्र, रामचंद्र शुक्ल, महावीर प्रसाद द्विवेदी या आचार्य भगीरथ मिश्र। तो क्वेश्चन नंबर दस का आपका जो सही आंसर है वह आपका विकल्प नंबर सी महावीर प्रसाद द्विवेदी आपके यहाँ पर सही आंसर है। महावीर प्रसाद द्विवेदी आपका विकल्प नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर होगा, बिल्कुल सही। तो इस प्रकार यहाँ पर अपने बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन कंप्लीट हुए हैं। कैसा लगा ये वीडियो आप कमेंट में जरूर बताएं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुँचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें और कमेंट में जरूर बताएं कैसा लगा ये वीडियो। आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।